ये कहानी है एक student विकी की जो पहले एक टॉपर था लेकिन क्लास 8 और 9 में आते आते वो एक average student बन गया हर साल उसको पढ़ाई पहले से जादा मुश्किल लगने लगी और क्लास 10 में जब उसके बहुत बुरे माक्स आते है पढ़ाई से तंग होकर उसने अपनी मम्मी को बोला मा ये पढ़ाई इतनी मुश्किल क्यों होती है जाओ मुझे नहीं करनी है और तभी उसकी मम्मी ने उसके माथे पे हाथ फिरके बोला चल आज मैं तुझे एक कहानी सुनाती हूँ एक बार एक pencil तंग होकर अपने परिवार से बोलती है और एक दिन अपनी धार से इतिहास में अपना नाम लिखेगा